हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रिजवाना सिंधी, स्वागत है आपका Classic Tadka में। तो आज हम बनाने वाले हैं keema और aloo की cutlets. ये बहुत मज़े की और टेस्टी बनती है और आप ये रमज़ान में इफ्तार में भी बना सकते हो। और अगर आपका मन करे तो आप कभी भी कोई भी टाइम पे बनाकर इसे खा सकते हो। बस सिर्फ हमारा मूड होना चाहिए बनाने के लिए और खाने के लिए। अगर आपके यहाँ कोई भी गेस्ट आने वाले हो तो भी आप ये cutlets बनाकर रख सकते हो। ये बहुत मज़े के और टेस्टी बनते हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं keema aloo की cutlets किस तरीके से बनाएं। ये मैंने 500 ग्राम बोनलेस keema ले लिया है, जिसको मैंने अच्छे से धोकर वॉश कर लिया है। ये keema हमें बिल्कुल बारीक कर लेना है और हमने गैस की फ्लेम को स्टार्ट कर दिया है। गैस की फ्लेम को हमें मीडियम स्लो रखना है। सबसे पहले खीमे के अंदर हम हल्दी पाउडर डालेंगे आधा चम्मच, उसके बाद डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और उसके बाद एक चम्मच भर के लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और एक चम्मच भर के हम इसमें गरम मसाला पाउडर डालेंगे और उसके बाद हमने स्वाद के मुताबिक हम इसमें नमक ऐड करेंगे। इसमें हमें तेल का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। खीमे को हमें डायरेक्टली धोकर इस तरह से चढ़ा देना है कढ़ाई में डालकर और सभी मसाले डालने के बाद मसालों को खीमे के साथ अच्छे से हम इस तरीके से मिक्स करेंगे चम्मच चलाते हुए। मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम लास्ट में इसमें एक चम्मच भर के अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और पेस्ट डालने के बाद उसको भी खीमे में अच्छे से मिक्स कर देंगे। और चम्मच चलाते हुए देखिए खीमे को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और गैस की फ्लेम को हमें मीडियम स्लो रखना है और चम्मच चलाते रहना है। और उसके बाद 10 मिनट के लिए हम इसे ढक्कन ढक कर रख देंगे। 10 मिनट के बाद खीमे को हम खोल देंगे और फिर से हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमें इसी तरीके से खीमे को पका लेना है, ना इसमें तेल का इस्तेमाल करना है। इसी तरीके से keema बारीक होता है तो वो गल जाता है। नीचे कढ़ाई में लगे नहीं, उसके लिए मैंने एक चम्मच जितना पानी डाला है और अच्छे से चम्मच को चलाते हुए मिक्स कर लिया है खीमे को। खीमे के अंदर अपना पानी होता है तो वो पकने के बाद अपना पानी रिलीज़ करता है, तो उसी में keema पककर रेडी हो जाता है। ये हमने हरी मिर्चें ली हैं कुछ, ये थोड़ा सा पुदीना लिया है एक मुट्ठी और कोथमीर लिया है। इसमें हमने चार से पाँच हरी मिर्च ली है, वो डाल देंगे और कटा हुआ पुदीना भी डाल देंगे। ये कोथमीर हम लास्ट में डालेंगे दूसरी चीज़ में। अब ये डालने के बाद खीमे को अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर से दो से तीन मिनट तक ढक्कन ढक कर रख देंगे। दो तीन मिनट हो चुकी है, माशाल्लाह से बहुत बढ़िया सी खुशबू आ रही है। keema हमारा पक गया है और गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे।
और खीमे के अंदर हम कोयले का धुंगार देंगे। कोयला मैंने दूसरी साइड पे गर्म कर लिया था, उस पर थोड़ा सा हम तेल डाल के ढक्कन ढाँक देंगे। तो जो स्मोकी फ्लेवर आ जाता है वो खीमे में बहुत बढ़िया लगता है। देखिए पाँच मिनट के बाद हमने कोयले को निकाल लिया है और अच्छे से चम्मच चलाते हुए खीमे को मिक्स कर लिया है हमने। अब इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। दूसरी साइड पे मैंने ये 500 ग्राम जितने आलू लिए हैं और आलू को मैंने सिर्फ नमक डालकर बॉईल कर लिया था। और इस तरह से मैसर की मदद से मैं आलू को मैश कर लूँगी। देखिए आलू अच्छे से मैश कर लिए हैं। उसके अंदर अब हम स्वाद के मुताबिक नमक ऐड करेंगे और ये हम आधा चम्मच जीरा पाउडर ऐड करेंगे। उसके बाद आधा चम्मच चाट मसाला ऐड करेंगे और एक नींबू का रस मैंने निकाल लिया है, वो भी हम इसमें डाल देंगे। और ये जो हमने कोथमीर काट के रखा था वो भी हम इसमें डाल देंगे। और ये सब डालने के बाद हाथों की मदद से अच्छे से सब मिक्स कर लेंगे ताकि आलू में सभी मसाले अच्छे से लग जाएं। देखिए आलू अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हाथों पे तेल या पानी लगाकर इस तरीके से आप टिक्की का शेप दें और इस तरह से बीच में थोड़ा सा गैप करके जो हमने खीमा बनाकर रखा है वो इस तरह चम्मच की मदद से खीमे को इस तरह से बीच में डालें। इसी तरीके से खीमे की स्टफिंग को अंदर डालते हुए आलू की कोटिंग ऊपर कर दें। इस तरह से लड्डू का शेप बना लें हाथों की मदद से। देखिए हमारी टिक्की बनकर रेडी हो चुकी है। इसी तरीके से हमें सभी टिक्कियों को रेडी करना है। सेम प्रोसेस से मैं दूसरी cutlets भी रेडी कर लूँगी। देखिए पहले मैंने आलू की टिक्की की तरह एक बड़ी ली है हथेली में, उसके अंदर बीच में खीमा डाल दूंगी और इस तरह से उसको रोल कर देंगे। तो हमारी सभी टिक्कियों को हमने रेडी कर लिया है। एक मैंने बाउल ले लिया है जिसके अंदर मैं दो अंडे डालूंगी। अंडों में ज़्यादा हमें ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ मैंने दो अंडे लिए हैं। और उसके अंदर स्वाद के मुताबिक हम थोड़ा सा नमक डालेंगे और उसको अच्छे से हम फेंट लेंगे। अच्छे से फेंटने के बाद इसमें आप थोड़ा सा एक चम्मच जितना पानी ऐड कीजिए और अच्छे से फेंट लीजिए। दूसरी साइड पर हमने एक पैन रख लिया है और गर्म करने के लिए और उसमें तेल भी ऐड कर लिया है। और देखिए टिक्कियों को इस तरह से अंडे में डीप करके हम इसे हम सेलो फ्राई कर लेंगे। हमें इसे डीप फ्राई नहीं करना है, ये फटाफट से बनकर रेडी हो जाती है। ऑलरेडी सभी इसमें पका हुआ है, बॉईल आलू है, खीमा पका हुआ है और अंडे की हमने कोटिंग करी है, तो ये फटाफट से सेलो फ्राई कर लें इसे। देखिए इसी तरीके से मैंने अंडे में डीप करते हुए सारे cutlets को रेडी कर लिया है। इसको अलट पलट करते हुए हमें गोल्डन ब्राउन होने तक उसे पकाना है। एक मिनट में दोनों साइड से मैंने अलट पलट करते हुए उसे पका लिया है। पहले आप आधे मिनट तक उसे एक साइड से पकाएं। आप देखें कि उसका कलर आ गया है गोल्डन ब्राउन, तो फिर उसे पलट दें। इसी तरीके से मैंने उसे cutlets को मैंने गोल्डन ब्राउन होने तक दोनों तरफ से अच्छे से पका लिया है। तो ये हमारा keema और aloo का cutlets बनकर रेडी हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे। आप चाहो तो इसे टिश्यू पेपर पे या तो नॉर्मल पेपर पे आप रखकर इसका तेल निकाल लें, एक्स्ट्रा तेल। तो ये हमारी keema aloo cutlets बनकर रेडी है खाने के लिए। तो आप इसे टोमेटो केचप के साथ और मायोनीज के साथ इंजॉय करें। तो आप भी बनाइए और अपनी फैमिली मेम्बर को खिलाइए। माशाल्लाह से बहुत मज़े की और टेस्टी बनी थी, तो आप भी इंजॉय करें और कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि आपको ये keema keema और aloo की cutlets कैसी लगी। और नई नई Recipe जानने के लिए मेरी चैनल Classic Tadka के साथ बने रहिए। और अगर आप नए हैं और अभी तक आपने मेरी चैनल Classic Tadka को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि Classic Tadka को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। दुआओं में याद कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।
वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करो ऐसे और bell Notification ऑन करो ऐसे और फिर लाइक करो ऐसे।